Hello students, welcome to JK TOPPERS. So good morning to all of you students. So यहाँ पे मैं आपके लिए साइंस की एमसीक्यूज़ लाई हूँ जो कि यानी कि सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं, जो कि JKP Border Battalion है या JKSSB wild life guard है या जो एसएससी एमटीएस के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने उसमें अप्लाई किया है फॉर्म, या वेटनरी फार्मिस्ट स्टॉक असिस्टेंट, जिन स्टूडेंट्स ने जो फॉर्म अप्लाई किए हैं उनके लिए, सबके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास जो है हमारी आज की साइंस की, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है डाइजेस्टिव सिस्टम क्या है, ठीक है। सो डाइजेस्टिव सिस्टम आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं चार, जिसको भी आंसर पता है वो नीचे साथ साथ में लिखते चलिए, ठीक है, क्योंकि साइंस के ज़्यादा से ज़्यादा साइंस के क्वेश्चन भी आ सकते हैं इसमें, कोई भी पेपर में आते हैं साइंस के क्वेश्चन, बट आप क्या कीजिए मेरे साथ साथ आंसर कीजिए। तो क्या है इसका सही आंसर डाइजेस्टिव सिस्टम का? तो वो है आपके पास सही आंसर यानी कि C part, makes the food into simple form, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, saliva helps in the digestion of. So saliva क्या होता है, यानी कि जो हमारा सलाइवा थूक होता है वो क्या मदद करता है हमारी डाइजेशन की। तो देखिए option A fats, B proteins, C fibres and D जो है आपके पास स्टार्च, ठीक है। तो क्या है आपके पास सही आंसर? सही आंसर जो है यानी कि डी पार्ट स्टार्च जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which of the following is called the complete food. अब कंप्लीट फूड जो है इनमें से आ, क्या किसको मतलब बोला जाता है या किसको ये कहा जाता है कि ये कंप्लीट फूड है? तो देखिए option is cereal, milk, vegetables या चपातीज, ठीक है। तो कंप्लीट फूड जो हो गया यानी कि हमारे पास वो है आपका सही आंसर मिल्क, ठीक है। मिल्क जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साथ साथ में आंसर कीजिए और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following organs does not secrete digestive juices, ठीक है। अब इनमें से कौन सा ऐसा ऑर्गन है जो यानी कि डाइजेस्टिव जूसेस जो है वो नहीं करता है? आपके पास ऑप्शन देखिए चार हैं, तो सही आंसर जो है वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखते चलिए आप। तो क्या है आपका सही आंसर? सही आंसर है आपके पास यानी कि ए, ठीक है, ओसोफेगस।
Next question है, gastric juice contains. Option four, A option is hydrochloric acid and pepsin, B option is bicarbons carbonates and C option is sucrose and D option is lipids and sucrose. ठीक है, चार ऑप्शन है आपके पास, तो बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, यानी कि A part hydrochloric acid and pepsin. Next है, Ram wants to bite into an apple, which type of teeth will he use. अब क्वेश्चन बहुत ही इजी पूछा है इसमें, तो वो आपको पता होगा क्योंकि सभी जो हैं एप्पल खाते हैं, तो जब उसको बाइट करते हैं एप्पल्स को तो आपको कौन सा टीथ जो है आपका यूज़ होगा, तो वो है आपका कौन सा, इंसीजर, कैनाइंस, प्रीमोलर्स या मोलर्स। तो क्या है सही आंसर आपका, यानी कि इंसीजर्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, hardest part in human body is. अब सबसे देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये कि जो हार्डेस्ट पार्ट है ह्यूमन बॉडी का वो कौन सा आपके पास, ऑप्शन चार, डेंटाइन, इनेमल, केराटिन या चीटिन। ठीक है, तो चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। सही आंसर क्या होगा आपका, सही आंसर जो है आपका यानी कि बी, इनेमल। ठीक है, ये सबसे हार्डेस्ट पार्ट है ह्यूमन की बॉडी का। नेक्स्ट देखिए, maximum absorption of food take place in. अब ये कहाँ पे एब्जॉर्ब होता है, जो कि एब्जॉर्प्शन ये कहाँ पे होता है फूड, तो ऑप्शन ए स्टोमिक में, B small intestine, C is large intestine and D is oesophagus. ठीक है, तो वो है आपका कहाँ पे होता है ये, स्मॉल इंटेस्टाइन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, all of the following molecules are carbohydrates except. ठीक है, अब इनमें से कौन सा मॉलिक्यूल्स है, वो है आपके पास कौन सा, यानी कि बी हेमोग्लोबिन। ठीक है, हेमोग्लोबिन जो है वो बिल्कुल सही आंसर है आपके पास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। For immediate energy production in cells which should be supplied. ठीक है, option is fatty acid, ammonia acid, vitamin C and D option is glucose.
सही आंसर डी यानी कि ग्लूकोज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास? While cooking food the compounds loss to the maximum are. जब आप खाना बनाते हैं तब कौन सा जो है आपके पास कंपाउंड वो लॉस्ट होता है मैक्सिमम? तो option A vitamins, option B carbohydrates, proteins या फैट्स। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपके पास टाइम है, सही आंसर बताइए। बिल्कुल राइट आंसर ए यानी कि विटामिन्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, what should be given to an athlete for instant energy. ठीक है, एथलीट्स के टाइम कौन सी जो है हमें इंस्टेंट एनर्जी किससे मिलती है? प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट या नन ऑफ these. बिल्कुल सही आंसर सी यानी कि कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिल्क टीथ कौन से होते हैं आपके? देखिए मिल्क टीथ जो है वो परमानेंट हैं या वो ग्रो करते हैं, या जो ये ग्रो करते हैं ट्वाइस इन लाइफ, या ग्रो करते हैं ये टेम्पररी। ठीक है, यानी कि टीथ which are temporary, जो मिल्क टीथ होते हैं तो वो क्या परमानेंट होते हैं, टेम्पररी होते हैं, या ग्रो करते हैं, या नेक्स्ट आपके पास ग्रो नहीं करते हैं सभी दांत। ठीक है, तो मिल्क टीथ का सही आंसर क्या होगा आपका? यानी कि D, the teeth which are temporary. ठीक है, दूध के दांत जो होते हैं वो ये टेम्पररी होते हैं, वो टूट जाते हैं, उसके बाद आपके नेक्स्ट जो है नए दांत आते हैं। नेक्स्ट देखिए, which of the following does not contain carbohydrates. Option चार, wax, cellulose, wheat flour and starch. सही answer is A wax. Next question क्या है आपके पास? देखिए ऑक्सीजन का जो सिंबल है वो है आपके पास O. Is utilized by an organism to. Option is A directly break down the nutrient molecules, and B option is indirectly break down the nutrient molecules, and C option is obtain nourishment from the food, and D option D burn the organic compounds indirectly. ठीक है, तो सही आंसर क्या है इसका? सही आंसर है हमारे पास B, indirectly break down the nutrient molecules. Next आपके पास देखिए, larynx is present in between. Larynx जो है वो किसके बीच होता है, प्रेजेंट किसके बीच होता है? यहाँ पे आपके पास ऑप्शन चार दिए गए हैं। सही आंसर क्या है आपके पास? यानी कि सी, इपोग्लोटिस एंड ट्रैकिया।
Next question कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which portion of the human respiratory system is called sound box. कौन से पोर्शन को, यानी कि ह्यूमन का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, ठीक है, उसके कौन से पोर्शन को साउंड बॉक्स कहा जाता है? तो वो है आपके पास किसको, यानी कि ए पार्ट लाइनेक्स को, ठीक है, ये बिल्कुल सही आंसर है। साथ साथ में करते चलिए तभी आपको ये रिवीजन होगी। नेक्स्ट देखिए, friction on the lungs surface is reduced by, ठीक है, तो ऑप्शन देखिए चार आपके पास दिए गए हैं, डबल लेयर्ड प्लूरा या सिंगल लेयर्ड प्लूरा या epiglottis and up to trachea and mucous membrane surrounding the lungs. तो क्या होगा इसका सही answer? A, double layered pleura. Next question है, inspiration is initiated by the, सही आंसर क्या है इसका? सही आंसर है इसका बी पार्ट। जिसको भी आ रहा है क्वेश्चन का आंसर, कोई भी क्वेश्चन के आंसर जिसको भी आते हैं, या आप गेस भी लगा सकते हो, then आपके पास आपको कंफर्म हो जाएगा कि ये हमारा राइट आंसर है, हमने गेस जो लगाया वो गलत है, ठीक है। अगर जिसको रियलिटी में पता है कि इस क्वेश्चन का आंसर ये है तो आप नीचे कमेंट सेशन में लिखते चलिए आंसर, ठीक है। मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, लिखते चलिए नीचे आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, during expiration the expiration the diaphragm becomes, ठीक है। ऑप्शन देखिए आपके पास, A normal, B flattened, C dome shaped and D oblique, ठीक है। तो क्या है इसका सही आंसर? सही आंसर है इसका यानी कि डोमी शेप्ड। नेक्स्ट है, which one of the following types of blood cells is responsible for clotting of blood. So clotting जिसको पता होगा क्या है, क्लॉटिंग क्या होते हैं, वो छोटे छोटे ब्लड के टुकड़े जैसे बनते हैं, ठीक है। तो किस टाइप का वो ब्लड होता है वो आपको पूछा गया है इस क्वेश्चन में। तो वो होता है आपके पास यानी कि डी, ठीक है, थ्रोम्बोसाइट्स। नेक्स्ट है, haemoglobin is dissolved in the plasma of, कौन से प्लाज्मा में ये डिसॉल्व करता है हेमोग्लोबिन? देखिए ऑप्शन जो है मैन में, फिश में, या फ्रॉग में, या अर्थ वॉर्म में, ठीक है। तो सही आंसर क्या है, यानी कि डी अर्थ वॉर्म।
Next है which of the following proteins is present in human blood. अब इनमें से जो हमें ऑप्शन दिए गए हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा प्रोटीन है जो प्रेजेंटली ह्यूमन ब्लड में है? ऑप्शन चार आपको दिए गए हैं, myosin, insulin, haemoglobin and trypsin. ठीक है, चार ऑप्शन आपके पास आ गए हैं। तो सही आंसर जिसको आता है वो नीचे लिखते चलिए कमेंट सेशन में। तो सही आंसर जो है इसका यानी कि सी पार्ट, ठीक है, हेमोग्लोबिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लाज्मा का पीएच वैल्यू क्या है? तो वो हमें बताना है ब्लड प्लाज्मा का। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं चार। तो सही आंसर आपका हो जाएगा यानी कि ए पार्ट 7.2। नेक्स्ट है mast cell secrete is heparin, myoglobin, histamine या हेमोग्लोबिन। बिल्कुल सही आंसर यानी कि सी हिस्टामाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which of the following organs is called graveyard of RBC. RBC की फुल फॉर्म होगी आपके पास रेड ब्लड सेल। ठीक है, अब इनमें से कौन सा ऐसा ऑर्गन है जिसको ग्रेवयार्ड के नाम से भी जाना जाता है? तो देखिए ऑप्शन दिए गए हैं आपको सी, यानी कि ऑप्शन आपके पास जो है आपका सही आंसर वो हो जाएगा आपका बी। ठीक है, spleen. Clear. Next is smallest blood vessel in the body of. ठीक है, अब बॉडी में स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल कौन सा है, कहाँ पे है, ठीक है, कहाँ में होता है बॉडी में? ऑप्शन देखिए आपके पास चार की दिए गए हैं, कैपिलरी, आर्टरी, वीन या वेना कावा। तो सही आंसर है जो आपका यानी कि ए कैपिलरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है नॉर्मल बीपी बताना हमें ह्यूमन बीइंग का कितना होना चाहिए। देखिए नॉर्मल पूछा गया है तो ये सबको आता होगा कि नॉर्मल बीपी कितना होता है। जिसको अभी आ रहा है तो नीचे लिखिए, चले फटाफट लिखते चलिए। गुड, बिल्कुल गुड। नॉर्मल बीपी जो ह्यूमन बॉडी का रहना चाहिए यानी कि 120 यानी कि 80 120 के अंडर रहना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है the body organ which is not present in pair is. अब बॉडी जो है हमारी ह्यूमन बॉडी जो है उसका कौन सा यानी कि कहाँ पर उसके ऑर्गन में जो एक यानी कि पेयर नहीं है। ठीक है, तो देखिए किडनी में पेयर नहीं है, टेस्टिस में पेयर नहीं है, ओवरी में पेयर नहीं है या हार्ट में पेयर नहीं है। समझ आई, पेयर होता है जोड़ा। ठीक है, अब जोड़ी जो है किडनी में होती है, देखिए याद करिए किडनी में है नहीं, टेस्टिस में नहीं, तो ओवरी में नहीं। ठीक है, हमें इसमें पूछा है कि पेयर्स कहाँ पे नहीं है, तो वो है आपके पास डी यानी कि हार्ट में, ठीक है। हार्ट एक ही होता है, बाकी किडनी भी दो, टेस्टिस भी दो होते हैं और ओवरीज भी दो होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है आपका blood is formed in the human adult by the, थोड़ा ब्लर है आपको नहीं दिख रहेगा बट I can read, ठीक है। ब्लड is formed, ठीक है, ब्लड का कौन सा फॉर्म है, तो वो है आपके पास heart, spleen, red bone marrow या येलो बोन मैरो। तो वो है आपके पास सी यानी कि रेड बोन मैरो। नेक्स्ट आता है what is R H in blood. Option is R H blood क्या है ये पूछा गया हमें, तो आर एच ब्लड जो है यानी कि वो है आपके पास सी एंटीजन। नेक्स्ट है सर्कुलेटरी सिस्टम क्या करता है, gives oxygen to the body, ठीक है, या वो ऑक्सीजन देता है हमारी बॉडी में, या वो, अ, यानी कि फूड को, अ, जो बर्न करने में मदद करता है, या फूड बनाता है सिंपल फॉर्म में, या कुछ भी नहीं करता है, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम का जो काम है वो क्या है, वो है आपका given gives oxygen to the body, ठीक है। नेक्स्ट है veins carry blood. So veins कितने, ये जो ब्लड है ये कहाँ से कैरी करती है, अवे फ्रॉम the heart से, टूवर्ड्स the heart या टूवर्ड्स the brain या नन ऑफ these. तो वो करती है कैरी टूवर्ड्स the heart, ठीक है, हार्ट से। नेक्स्ट है which of the following is made up of muscular walls. अब किसको ये जो है ये निम्नलिखित में से कौन सा है जिसको मस्कुलर वाल बनाया गया है, option A blood, bone, heart या स्किन। तो सही आंसर बिल्कुल यानी कि हार्ट। नेक्स्ट है इन वन मिनट हार्ट बीट्स, ठीक है, और ये पता होगा, आप एक काम कीजिए, यहाँ पे सबसे पहले जिसको पता है वो नीचे लिखिए, अगर नहीं पता है तो एक काम कीजिए, सबसे पहले आप तब तक इस क्वेश्चन का आंसर नहीं बताएंगे जब तक आप इसको यानी कि हार्ट बीट पर अपना हाथ रखिए, वहाँ पे देखिए कि वन मिनट का टाइमर लगा के आप यहाँ पे देखिए कि how many times, कितनी बार जो है आपका हार्ट बीट्स जो है एक मिनट में कितनी बार धड़कता है, ठीक है, वो आपको बताना है। चलिए आपके पास एक मिनट है, आप देखिए। तो चलो सही आंसर मैं आपको बता देती हूँ, जिन स्टूडेंट्स ने रिप्लाई किया है बहुत ही अच्छे स्टूडेंट्स हैं। सही आंसर जो है यानी कि सी सेवेंटी टू टाइम्स। नेक्स्ट है pacemaker of a heart is. अब पेस मेकर कहाँ पे है हार्ट पे, ठीक है, वो हमें पूछा गया है। तो सही आंसर क्या है आप, आपका, यानी कि एसए नोड।
Next आपके पास the process of excretion involves the, अब एक्सक्रिएशन का पूरा प्रोसेस क्या रहता है, किसमें इन्वॉल्व है? Option A removal of useful substances from the wide, uh, body, या metabolic waste from the body, या रिमूवल करती है सब्सटेंसेस कोई भी नहीं, यानी कि which have never been used by the body, या by product removal form during useful activities in the body. ठीक है, सो क्या है इसका सही आंसर? सही आंसर है आपके पास B, removal of metabolic wastage from the body. Next question आता है, in ureotelic animals ammonia produced by metabolism is converted into urea in option A kidney, option B liver, option C जो है स्प्लिन एंड ऑप्शन डी जो है आपके पास लंग्स। सही आंसर बिल्कुल बी यानी कि लीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, excretion of nitrogenous product in the semi solid formed is performed by option A ammonotelic organism, ureotelic organism या यूरिकोटेलिक ऑर्गेनिज्म या ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, चार ऑप्शन है आपके पास। बिल्कुल सही आंसर जो है यानी कि सी पार्ट बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट है structure and functional unit of the kidney is. अब इसका फंक्शन भी बताना है और स्ट्रक्चर भी बताना है, तो वो है आपके पास यानी कि सी पार्ट नेफ्रॉन। नेक्स्ट आपके पास किडनी का जो पार्ट है, किडनी का क्या पार्ट है? डाइजेस्टिव सिस्टम है, स्केलेटन सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है या एक्सक्रीटरी सिस्टम है। तो वो है आपका यानी कि D excretory system. Next is in which of the following parts largest muscles is found in body. ठीक है, अब इनमें से जो हमें ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कौन सा ऐसा लार्जेस्ट पार्ट है हमारे मसल का जो पाया गया है कहाँ पर, ह्यूमन बॉडी में होता है। तो देखिए लार्जेस्ट मसल बताना है तो वो आपको पता होगा कहाँ पर होता है, तो वो है लार्जेस्ट मसल आपके लेग्स में। नेक्स्ट है which of the following is not an element of the bone. अब इनमें से कौन सा एलिमेंट नहीं है बोन का? कार्बन, कैल्शियम, फॉस्फोरस या ऑक्सीजन।
तो सही आंसर क्या है, यानी कि ए कार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन है tendons are made up of, ठीक है, सो टेंडन्स जो है इसने क्या बनाया है, कोलेजन, इलेस्टिन, केराटिन या ऑल ऑफ these. तो सही आंसर है इसका यानी कि कोलेजन। नेक्स्ट है muscular tissue is differentiated into, जो मस्कुलर टिश्यू जो है वो किसके बीच में जो डिफ्रेंशिएटेड किया गया है, तो वो किया गया है B unstripped, striated and cardiac. Next आपके पास bifocal lenses are used by people suffering from. Bifocal lens जो है वो क्यों यूज करते हैं, जबकि लोग जो हैं यहाँ सफ़र कर सकें, किसमें, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया या B option is hypermetropia but not myopia and C option is myopia but not hypermetropia and D option is myopia या हाइड्रो हाइपरमेट्रोपिया। ठीक है, चार ऑप्शन आपके पास आ गए। तो बिल्कुल सही आंसर जो है यानी कि A part myopia and hypermetropia. Next question है which of the following is not correct for cerebellum. ठीक है, अब इनमें से कौन सा सही नहीं है तो वो हमें पूछा गया है। तो सही मैं आपको आंसर बता देती हूँ। तो इसमें से सही जो नहीं है यानी कि it controls movement, speech, sight, smell, taste, hearing and intelligence. Next आपके पास dash fills the space inside the organs and support the internal organ and helps in repair, repair of tissue. क्या फिल करने से जो है यानी कि हमारे ऑर्गन के इनसाइड में और यहाँ पे सपोर्ट मिलती है इंटरनल ऑर्गन्स में, ठीक है, और क्या मदद करती है ये हमारे टिश्यू को रिपेयर करने में। तो आपके पास ऑप्शन चार दिए हैं, adipose, B option tendons, C option is areolar and D option is ligament. सही आंसर यानी कि आरियोलर। नेक्स्ट है our body यानी कि हमारी बॉडी में हैज़ मैनी ऑर्गन्स, बहुत ज़्यादा ऑर्गन्स हैं, तो इनमें से कौन सा ऑर्गन जो है वो बिल्कुल लार्जेस्ट है, ब्रेन, किडनी, स्टोमिक या स्किन। अब हमें पूछा है लार्जेस्ट ऑर्गन, तो वो है आपके पास यानी कि स्किन। नेक्स्ट है involuntary actions including blood pressure, salivation and vomiting are controlled by the dash. ठीक है, अब बीपी में क्या इंक्लूड होने से यानी कि हमें सेलिवेशन और वॉमिटिंग जो है कंट्रोल रहती है, तो ऑप्शन आपके पास spinal cord, pons, cerebellum and medulla.
सही आंसर बिल्कुल यानी कि मेडुला। नेक्स्ट क्वेश्चन है the brain, brain क्या है, ठीक है, ब्रेन का हमें बताना है। Pumps blood to all parts of the body, ये पंप करता है खून को जो कि हमारे पूरे बॉडी के यानी कि पार्ट्स में आए। Is the main control centre of the body, या इसका कोई एक मेन कंट्रोल है जो कि हमारे बॉडी के सेंटर में रहता है, या ये हेल्प करता है हमारी सांस लेने में, ठीक है, हवा में, या नन ऑफ the above. बिल्कुल सही आंसर यानी कि B is the main control centre of the body. Next is the unit of nervous system is. अब नर्वस सिस्टम का जो यूनिट है वो क्या है आपके पास? वो है आपके पास बी यानी कि न्यूरॉन, ठीक है। सो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर अगर आप लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं मेरी क्लासेस तो वीडियो सॉरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम का क्या काम है, यानी कि ये हेल्प करता है हमारे प्रोड्यूस बेबीज़, या हेल्प करता है ब्रीथ सांस के लिए, या कंट्रोल ओवर एक्शन, हमारे जो हम जो एक्शन करते हैं उसको कंट्रोल करने में, या इसमें से कुछ भी नहीं, ठीक है। तो सही आंसर क्या है आपका? नर्वस सिस्टम जो है यानी कि controls our actions. Next question है, इनमें से हमें करेक्ट ग्रुप बताना है। अब जिसको इस क्वेश्चन का आंसर पता चलता है, आपको मैं थर्टी सेकेंड्स देती हूँ, जिसको इस क्वेश्चन का आंसर पता है वो नीचे लिखिए कमेंट सेक्शन में। तो हमें यहाँ पे करेक्ट ग्रुप बनाना है एक सेंस ऑर्गन का। अब इसमें से देखिए ऑप्शन में से कौन सा सही है। तो सही आंसर क्या है आपके पास, यानी कि इसमें सही आंसर जो है आपका C, nose, ear, eyes, skin, tongue. Next है आपके पास memory is the responsibility of. अब मेमोरी जो है हमारी, तो उसका जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? Option A grey matter, B white matter, C cerebrum and D cerebellum, ठीक है। सही आंसर क्या है आपका, यानी कि सी सेरिब्रम। नेक्स्ट है आपके पास the master control centre of the human body in. अब जिसको अभी मैंने पीछे जैसे ये क्वेश्चन करवाया, तो जिसने क्वेश्चन अभी ध्यान से सुने होंगे तो उसको पता होगा इसका आंसर।
तो पता है, नीचे लिखिए फटाफट, नीचे लिखते चलिए, ठीक है, ताकि मैं भी देख सकूं कि कितने स्टूडेंट्स जो हैं वो प्रिपरेशन कर रहे हैं, मेरे साथ साथ आंसर भी दे रहे हैं। तो वो है आपका सही आंसर बताऊं तो यानी कि ए ब्रेन, ठीक है। ये हमारी जो बॉडी है इसका कंट्रोल रहता है हमारे सेंटर पार्ट में। नेक्स्ट है the working of human by eye is like that of, ठीक है, ह्यूमन आई का जो काम है क्या है? ऑप्शन ए कैमरा है, टेलीस्कोप है, माइक्रोस्कोप है या पेरिस्कोप है। तो वो है एक यानी कि कैमरा। नेक्स्ट है आउटर लेयर बतानी हमें स्किन को, स्किन की जो आउटर लेयर है उसको क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए देखिए एपिडर्मिस, मुकोस या फाइबर या नन ऑफ these, ठीक है। सही आंसर क्या है आपका, यानी कि ए एपिडर्मिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्किन क्या है, अब हमें बताना है। स्किन is excretory organ या सेंस ऑर्गन या ब्रीथिंग ऑर्गन या नन ऑफ these. तो पता होना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो सही आंसर जो है आपका सेंस ऑर्गन। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है which of the following is not the part of nervous system. निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा पार्ट है जो नर्वस सिस्टम का नहीं है? तो वो है आपका कौन सा, यानी कि ब्लड, ठीक है। बाकी जो इसका नर्वस सिस्टम का पार्ट है वो ब्रेन भी है, नर्वस भी है और स्पाइनल कॉर्ड भी है, ठीक है। जो नहीं है वो है आपका ब्लड। नेक्स्ट है of the following human organs which one is least susceptible और टू हार्मफुल रेडिएशन, ठीक है। अब इनमें से कौन सा ह्यूमन ऑर्गन है, वो है आपके पास A brain, B heart, C eyes and D is lungs. सही आंसर जो है बिल्कुल यानी कि ए पार्ट ब्रेन। नेक्स्ट है आपके पास the colour of the human skin is due to. अब ह्यूमन स्किन जो है उसका कलर का क्या कारण है, देखिए due to keratin, melanin, myelin या मायोग्लोबिन। तो सही आंसर क्या है आपके पास, यानी कि B part melanin. Next question है आपके पास the sensory organ that was reached at highest level of evolution in birds is the. Sensory organ कौन सा है हमारे जो बर्ड्स होते हैं, तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, सही आंसर क्या होगा हमारा, यानी कि डी आई। नेक्स्ट है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following hormones brings about changes in appearance seen in boys at the time of puberty. अब बॉयज़ में अगर देखा जाए तो प्यूबर्टी यानी कि जब वो मैच्योर होते हैं सो उनका जो हार्मोन्स है, ठीक है, उनके जो हार्मोन्स हैं वो एट द टाइम जो है वो क्या चीज़ होती है, ठीक है, ऑप्शन टेस्टोस्टेरोन या थायरोक्सिन या इंसुलिन या एनिमल हार्मोन्स, ठीक है, हार्मोन्स कौन से हैं तो वो है आपके पास जो बॉयज़ में दिखते हैं वो कौन से हैं, यानी कि A is testosterone. Last question जो है हमारे पास आज का, यानी कि endocrine gland is का is also called dash. Endocrine gland जो है इसको क्या कहा जाता है? Liver gland, ductless gland, pituitary gland या थायराइड ग्लैंड। सही आंसर क्या है आपके पास, यानी कि बी डक्टलेस ग्लैंड।
ठीक है, तो ये थी आज की हमारी इम्पोर्टेंट क्लास जो कि साइंस के टॉपिक पर रही है। तो वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, बने रहिए हमारे साथ और अपने जो स्कोर हैं वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखते रहिए। ठीक है, ताकि मुझे भी पता चले कि कितने स्टूडेंट्स जो हैं उस वो फीडबैक दे रहे हैं। ठीक है, तो बाय बाय, टेक केयर।